कि वेल्गम टुए डूज मैं मनिश्क मार्ठाकुर आज के वीडियो में हम लोग कि डिफरेंट कंपोनेंट्स के बारे में डिसकस करेंगे जो कॉम्निकेशन सिस्टम में यूज होता है उसमें एक इंपोर्टेंट है कंपोनेंट्स है टांसड्यूसर जैसे कि लास्ट वीडियो ने हम लोग डिसकस किये थे कि जो भी इनफॉर्मेशन सिगनल है वो सोर्स से प्रोड्यूस हुआ तो यह हो सकता है कि यह ओडियो फॉर्म हो जैसे हम लोगों ने एक एक्जामपल लिया था जैसे आप फ्रेंट से बात करते हैं फोन से तो यहाँ पे आपका जो इनफॉर्मेशन होता है वो और्यू फॉर्म में होता है यह डायरेक्टली डेल ही तक नहीं पहुँ सकता है तो हम लोग इसके लिए एक सिस्टम का यूज करते हैं जिसको हम लोग ब्लॉक डायग्राम से लास्ट वीडियो में देखे थे उस ब्लॉक डायग्राम को आप जरूर देखें पहले तो यह सिस्टम में जो हम लोग different components यूज़ कर रहे हैं तो यह information जो source से produce हुआ जो audio form में है उसको हम लोग सबसे पहले voltage या current form में convert करते हैं जिसको हम लोग information signal बोल रहे हैं यह जो audio form में आपका information जो है उसको एक proper form में convert किया जाता है voltage current form में उसी को बोला जाता है information signal इसमें यह help कोन करता है हम लोगों यह conversion में तो यह है transducer transducer is a device which convert energy from one form to another for example आप speaker use करते हैं या फिर आपके cell phone में mic होता है यह mic का work क्या है यह mic आपका जो sound है उसको receive करता है और उसको electric form में convert करता है या फिर speaker का क्या work है यह जो electric signal मिलता है उसको sound में convert करता है या फिर आप घर में LED जलाते हैं यह क्या है यह भी एक transducer है यह electric energy को light energy में convert करता है तो यह different different form है transducer का यह transducer है यह transducer है यह जो audio signal receive करके इसको electric form में convert करके और यह transmitter को दे देता है अब यह transmitter इसको proceed करता है communication channel के थो receiver तक यानि इसको transmit इस electric form को communication channel के थो यह receiver तक इसको send करता है इसके बाद यह transmitter यह है क्या इसके बारे में हम लोग detail में next video में देखेंगे कि यह transmitter क्या है यह कैसे work करता है हम लोग फिर से next video में मिलते हैं आप subscribe करना और like करना ना भूले कोई भी आपको problem हो तो comment box में comment करें हम लोग कोशिस करेंगे उसको दूर करें